तो नेक्स्ट दोस्तों, अच्छे संचार के सिद्धांत, अच्छे संचार के सिद्धांत। तो मिलेट ने प्रभावी संचार के लिए निम्नलिखित सात तत्वों या सिद्धांतों का उल्लेख किया है। पहला, स्पष्टता होनी चाहिए, संचार स्पष्ट एवं संक्षिप्त होना चाहिए। दूसरा, अनुरूपता होनी चाहिए, यानी संचार प्राप्तकर्ता की आशा के अनुरूप हो, अर्थात उद्देश्य का आप ध्यान रखें, ऐसा नहीं कि रैंडमली आप कोई भी संदेश भेजे जा रहे हैं। फिर पर्याप्तता होनी चाहिए, यानी संचार में सूचना पर्याप्त होनी चाहिए, ना ही कम और ना ही अधिक। सामयिकता होनी चाहिए, यानी संचार सामयिक यानी कि समय अनुसार होना चाहिए, लेट नहीं होना चाहिए। पता पता चले आप लाखों वर्षों पुरानी <laughs> बातें कर रहे हैं। एक रूपता होनी चाहिए, संचार एक समान होना चाहिए। फिर लोचशीलता होनी चाहिए, यानी संचार परिस्थिति अनुसार परिस्थिति अनुसार बदलने वाला भी हो। और स्वीकार्यता हो, संचार में स्वीकार करने की सकारात्मक क्षमता होनी चाहिए। चेस्टर बर्नार्ड ने संचार में सत्ता एवं नियंत्रण के लिए संचार के सात घटकों पर ध्यान देने को कहा है। पहला, संचार के माध्यम से निश्चित तथा सभी को ज्ञात होने चाहिए। संचार के माध्यम निश्चित एवं सभी को ज्ञात होने चाहिए, यानी जो मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन है वो निश्चित होना चाहिए, रैंडम नहीं होना चाहिए, और ऐसा मीडियम हो जो सबको पता हो। फिर संगठन के प्रत्येक सदस्य से संपर्क का एक निश्चित औपचारिक माध्यम होना चाहिए। जहां तक हो सके संचार तंत्र सीधा एवं छोटा होना चाहिए। समानतर संचार के लिए पूर्ण औपचारिक तंत्र का उपयोग किया जाना चाहिए। संचार केंद्रों के रूप में कार्यरत व्यक्तियों को योग्य होना चाहिए। संगठन जब कार्यरत हो तो संचार तंत्र में बाधा नहीं आनी चाहिए। प्रत्येक संदेश प्रमाणिक होना चाहिए। अच्छा संचार तीन बातों से जुड़ा होना चाहिए। पहला, इथोस होनी चाहिए, इसमें लोगों को विश्वास होना चाहिए। दूसरा, पैथोस, यानी इसमें दूसरों के दर्द या आवश्यकता की झलक हो, साथ ही संचार एक मार्गी के बजाय द्विमार्गी हो ना, लीनियर नहीं होना चाहिए, इसमें द्विमार्गी हो, यानी एक प्रकार से आप भी चीजें कह रहे हैं और सामने वाले की बात भी आप सुन पा रहे हैं। लोगों, संचार में तार्किकता या औचित्य होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कह दें कि हम पंद्रह लाख सब सबके खाते में डाल देंगे, ये पता चल गया कि ये एक प्रकार से क्या था, ये फेंकना ही था और कुछ नहीं था। विभिन्न विद्वानों का सैद्धांतिक योगदान, तो हेनरी फेयोल, तो फेयोल प्रथम प्रशासनिक विचारक हैं जिन्होंने संचार, जिन्होंने संगठन में संचार की समस्या का विस्तृत विवेचन किया है। उन्होंने हायरार्की से उपजी लेट लतीफी और लाल फीताशाही से निपटने के लिए तथा शीघ्र संचार के लिए गैंग प्लैंक का सुझाव दिया है। इसमें विकल्प टालने के लिए क्षैतिज या समस्तरीय हॉरिजॉन्टल संचार स्थापित किया जाता है। तो गैंग प्लैंक का शब्दकोशीय अर्थ होता है नाव के अंदर या बाहर चलने के लिए लकड़ी का टिकाऊ तख्त। तो गैंग प्लैंक क्या है? गैंग प्लैंक बेसिकली इसको समझिए आप कि जैसे मान लीजिए कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है, कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, तो दो ऑर्गेनाइजेशन है, एक ये ऑर्गेनाइजेशन ए हो गया, ये बी हो गया, ठीक है। अब दोनों ऑर्गेनाइजेशन में ये मल्टीपल लेयर्स है हायरार्की की, है ना। जैसे मान लो एक सीबीआई हो गया और एक ईडी हो गया, तो ईडी में भी कोई हेड होगा, फिर उसके नीचे के अधिकारी होंगे, फिर उसके नीचे के अधिकारी होंगे, फिर उसके नीचे के अधिकारी होंगे। और मान लो इस स्तर का कोई, यानी सेकंड रैंक का कोई ऑफिसर है जो इसको संदेश भेजना चाहता है। अब चूंकि दोनों संगठन की जो हायरार्की है बहुत ऊंची है, तो अगर ये पहले संदेश अपने, है ना, जो ईडी है अपना पहले जो नीचे का कर्मचारी है पहले अपना संदेश अपने उच्च अधिकारी को दे, फिर उच्च अधिकारी जो है ईडी का उच्च अधिकारी वो सीबीआई के उच्च अधिकारी को संदेश दे, और फिर ए जो सीबीआई है, सीबीआई का उच्च अधिकारी ये अपने नीचे के अधिकारी को संदेश दे, तो कितनी लंबी प्रोसेस हो जाएगी। तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए गैंग प्लैंक का कॉन्सेप्ट आता है। गैंग, गैंग प्लैंक का मतलब है कि फॉर एग्जांपल आप जो नियुक्ति है आप थर्ड रैंक के ऑफिसर हैं, है ना, तो आप क्या करिए कि अपने से ऊपर सेकंड रैंक के ऑफिसर से आप पूछ लीजिए कि सर ऐसा ऐसा है, हमें संदेश भेजना है फलाने डिपार्टमेंट में, और आप संदेश यहाँ पर भेज दीजिए, यहाँ पर भेज दीजिए। और जो ये अधिकारी होगा, जो सेकंड रैंक का अधिकारी से आपको संदेश भेजना है, क्योंकि आप थर्ड रैंक के अधिकारी को या, हाँ, आप थर्ड रैंक के हैं तो आप सेकंड रैंक के या फर्स्ट रैंक के अधिकारी को संदेश भेज नहीं सकते हैं। आप जो कम्युनिकेशन करेंगे वो अपने समानांतर में संपर्क करेंगे, तो आप इसको भेजेंगे। लेकिन जब सीबीआई के इस, इस थर्ड रैंक ऑफिसर के पास संदेश आएगा तो इसको जरूरी होगा कि सेकंड रैंक के ऑफिसर को बता दे। तो इससे क्या होगा कि जो कम्युनिकेशन है बहुत फास्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सुपीरियर से बात करना इतना ज़्यादा कठिन नहीं होता है। आप अपने सुपीरियर से तुरंत बात कर सकते हैं, सर ऐसा ऐसा है, वो संदेश भेजना है, तो आपने पूछ लिया, बस अगर उसने स्वीकार कर लिया तो आप तुरंत फॉरवर्ड कर देते हैं अपने कलीग को या दूसरे डिपार्टमेंट के जो आपके सम-, समकक्ष होते हैं उनको, और जो आपका समकक्ष होगा दूसरे डिपार्टमेंट का वो अपने हायर अथॉरिटी को बता देगा, बस बात खत्म हो जाएगी। तो ये है गैंग प्लैंक का कॉन्सेप्ट बेसिकली। फिर हर्बर्ट साइमन, तो साइमन ने संचार को ऐसी सतत प्रक्रिया माना है जिसके द्वारा संगठन में निर्णयों को एक सदस्य से दूसरे सदस्य तक पहुंचाया जाता है। चेस्टर बर्नार्ड की तरह साइमन ने भी सूचना को भेजने के लिए संचार के अनौपचारिक मार्गों पर बल दिया है, यानी इनफॉर्मल यानी ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन पर बल दिया है। उनके अनुसार अनौपचारिक संचार व्यवस्था संगठन के सदस्यों के सामाजिक संबंधों के इर्द गिर्द निर्मित होती है। साइमन क्या बोलता है कि ग्रेप वाइन संगठन में जनमत के बैरोमीटर के रूप में मूल्यांकन, ग्रेप वाइन संगठन में जनमत के बैरोमीटर के रूप में मूल्यांकन है। अगर प्रशासन इसे सुनता है तो यह उसे मुद्दों से परिचित करवा देता है जो संगठन के सदस्यों में दिलचस्पी का विषय बने हुए हैं, और यह भी बता देता है कि उनका इन मुद्दों को लेकर क्या रुख है। तो बेसिकली अगर आप ऑफिस में, आप मान लो बॉस हो, ठीक है ना, तो अगर आप ऑफिस में हो रही चीज़ों को आप ध्यान से सुन रहे हैं या उस पर इंटरेस्ट ले रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं इस चीज़ का पता चलेगा कि आपके ऑफिस में क्या हो रहा है और आपको सूचनाएं पर्याप्त मात्रा में मिलती रहेंगी। कहने का तात्पर्य ये है।
चेस्टर बर्नार्ड, तो बर्नार्ड ने संगठन को एक सहकारी व्यवस्था, कोऑपरेटिव सिस्टम माना है। उन्होंने संगठन के निर्माण में तीन तत्वों की भूमिका मानी है। पहला कॉमन पर्पज यानी समान उद्देश्य, दूसरा है सहयोग की इच्छा, विलिंगनेस टू कोऑपरेट, तीसरा है संचार, व्यक्तियों के मध्य संचार इन द सेंस की कम्युनिकेशन बिटवीन पीपल। जो चेस्टर इरविंग बर्नार्ड मूलतः संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रशासनिक विचारक हैं। इन्होंने भी मेरी पार्कर फॉलेट की तरह संगठन को एक सामाजिक व्यवस्था के रूप में देखा है। इन्हें प्रशासन में सामाजिक व्यवस्था स्कूल का आध्यात्मिक पिता, spiritual father of social school of management कहा जाता है। ये लोक प्रशासन में व्यवहारवादी एवं व्यवस्थावादी आंदोलन के अग्रणी विचारक रहे हैं। बर्नार्ड की जो प्रसिद्ध पुस्तकें हैं वो है the function of the executive उन्नीस सौ अड़तीस में आती है, the function of the executive, फिर the nature of the leadership 1940 में, द नेचर ऑफ लीडरशिप, फिर ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट 1948 में आती है, ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट। संगठन को एक जीवंत सहकारी व्यवस्था मानने वाले बर्नार्ड के अनुसार संगठन दो या दो से अधिक व्यक्तियों की सचेतन समन्वित सहयोगी क्रियाओं की व्याख्या है। संचार के संबंध में बर्नार्ड ने लिखा, संचार वह साधन है जिसके द्वारा किसी संगठन में व्यक्तियों को एक समान उद्देश्य की प्राप्ति हेतु परस्पर संयोजित किया जाता है। सत्ता की स्वीकृति, सत्ता की स्वीकृति विचारधारा, सत्ता की स्वीकृत विचारधारा के प्रतिपादक बर्नार्ड के अनुसार संगठन के सदस्य सत्ता को तभी तक स्वीकार करते हैं जब तक संचार या आदेश को वो समझ सकें। दूसरा, संचार या आदेश संगठनात्मक उद्देश्यों में संगत हो, तो ऐसा नहीं है कि आप ऑर्गेनाइजेशन के उद्देश्य के विपरीत जाके कोई संचार कर रहे हैं तो फिर उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। संचार आदे या संचार या आदेश सदस्यों के निजी हितों के अनुकूल हों। अधीनस्थ संचार या अधीनस्थ आदेश का पालन में करने में शारीरिक या मानसिक रूप से सक्षम हो। तो बर्नार्ड की स्वीकृत विचारधारा मानती है कि सत्ता उच्च अधिकारियों में समाहित नहीं होती है, न ही यह ऊपर से नीचे टॉप टू बॉटम आती है, बल्कि यह अधीनस्थों की स्वीकृति पर निर्भर करती है। अगर आपका सबॉर्डिनेट आपकी इच्छा को मानेंगे ही नहीं, अब अच्छा देखिए जैसे कोर्ट की पावर है, तो अगर इन केस इन केस पुलिस वाले या जो आदेश देती है ना कोर्ट की आपको ऐसा ऐसा करना है, तो वो मानने से इनकार ही कर दें, कितना भी कंटेम्प्ट लगा लो आप, अगर पुलिस वालों को ठान ही लिया कि नहीं मानना है तो क्या ही कर लोगे यार उनका। बस सही है, जैसे प्रधानमंत्री को आदेश दिया कि ऐसा ऐसा आपको करना है, अगर एडामेंट ही हो गए कि नहीं करना है तो कैसे कर लोगे। तो यही बात है कि अगर आपका सबॉर्डिनेट उस चीज को इम्प्लीमेंट ही नहीं कर रहा, आपके आदेश को मान ही नहीं रहा, आपके कम्युनिकेशन को मान ही नहीं रहा, तो फिर आपकी अथॉरिटी, आपके संदेश, आपके आदेश, कुछ फर्क नहीं पड़ता उससे। यदि अधीनस्थों ने कोई संचार आदेश नहीं स्वीकारा है तो यह सत्ता नहीं है। इस प्रकार सत्ता नीचे से ऊपर की ओर जाती है, यानी बॉटम टू टॉप जाती है, ना कि टॉप टू बॉटम आती है। ऐसा मानना है किसका? चेस्टर बर्नार्ड का।
फिर सत्ता की स्वीकृति के संबंध में उदासीनता, जोन ऑफ इंडिफरेंस कॉन्सेप्ट हमने पढ़ भी लिया है। तो स्वीकृति के आधार पर आदेश संचार तीन प्रकार के होते हैं। अस्वीकार, वे आदेश जो अधीनस्थों द्वारा एकदम स्वीकार नहीं किए जाते हैं। तटस्थ, वे आदेश जो स्वीकार हो भी सकते हैं और नहीं भी। और उदासीनता का क्षेत्र ऐसे आदेश जिन्हें अधीनस्थ बिना सोचे समझे निर्विवाद रूप से पूर्णतः स्वीकार कर लेते हैं। उदाहरण के लिए प्रातः उठते ही सैनिक को शारीरिक व्यायाम करना है, ट्रांसफर होते ही कलेक्टर को नवीन नियुक्त स्थल पर जाना है। वे इस कार्य के लिए उच्च अधिकारियों के आदेशों को चुनौती नहीं देते हैं। ये रूटीन एक प्रकार से काम है जो हर व्यक्ति करना चाहता है, ना नहीं भी चाहता है फिर भी स्वीकार कर लिया जाता है। संचार को संगठन का प्राथमिक सिद्धांत मानने वाले चेस्टर बर्नार्ड प्रशासन प्रशासनिक की अधिकांश गतिविधियों को इसी में सम्मिलित करते हैं। प्रशासन की अधिकांश गतिविधियों को इसी में शामिल करते हैं। किसमें? उदासीनता के क्षेत्र में, यानी कि जोन ऑफ इंडिफरेंस में। उनके अनुसार संगठन की योजना, सत्ता विभाजन, कार्मिक प्रबंध तथा अनौपचारिक संगठनों से संपर्क सभी प्रकार सभी संचार की प्रक्रियाएं हैं। अतः संचार स्पष्टतः त्वरित, संपूर्ण, अधिकृत, सुव्यवस्थित, निश्चित व प्रत्यक्ष होना चाहिए। वस्तुतः बर्नार्ड की दृष्टि से संगठन संचार व्यवस्थाएं ही हैं। संगठन में कार्यकारी अधिकारी के कार्यों में बर्नार्ड तीन प्रक्रियाओं को महत्वपूर्ण मानते हैं। पहला, संगठन में संचार की स्थापना करना। दूसरा, एकाकी व्यक्तियों से आवश्यक सेवाएं प्राप्त करना। फिर संगठनात्मक उद्देश्यों एवं लक्ष्यों को प्राप्त करना। फिर ना, Norbert Wiener, Norbert Wiener, Norbert Wiener तो वीनर साइबरनेटिक्स की दुनिया में अग्रणी विचारक हैं। साइबरनेटिक्स शब्द ग्रीक भाषा के शब्द काइबरनेटिक्स से बना है, जिसका तात्पर्य है नाविक या कर्णधार। तो साइबरनेटिक्स का तात्पर्य है संचार तथा नियंत्रण व संतुलन की अवस्था। इस प्रकार साइबरनेटिक्स संचार या नियंत्रण का वह विज्ञान है जो मशीनों तथा इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों की कार्यप्रणाली का मनुष्यों के मस्तिष्क से तुलना करता है। इसकी विशेषताएं हैं तो यह अंतर्विषयी दृष्टिकोण पर आधारित विज्ञान है जो जो जटिल संगठनों में संचार प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है। यह संगठन को एक व्यवस्था सिस्टम के रूप में देखता है, अतः इसका संबंध व्यवस्था उपागम व नियंत्रण सिद्धांत से है। यह आधुनिक संगठनों में मानव तथा मशीन कंप्यूटर के सहजीवन सिम्बायोसिस का भी अध्ययन करता है। फिर इसमें इनपुट, आउटपुट, प्रोसेस, फीडबैक जैसी प्रक्रियाएं भी होती हैं। साइबरनेटिक या साइबरनेटिक स्टेट, तो यह शब्द एलन सिक की पुस्तक the cybernetic state colon the implication of transition from political to utopian system उन्नीस सौ अंठानवे से निकला। साइबरनेटिक राज्य से तात्पर्य उस व्यवस्था से है जो कंप्यूटर आधारित प्रणालियों से युक्त है। ऐसा तंत्र अधिक कार्यकुशल तथा तार्किक प्रतीत होता है। एलन सिक के अनुसार साइबरनेटिक राज्य वह है जिसमें शासन सर्वो मैकेनिज्म यानी बड़ा तंत्र का कार्य करता है तथा लोक उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु पॉलिटी व इकोनॉमी को संयुक्त करता है।
इसमें लोक एवं निजी का भेद कम हो जाता है। राजनीति व प्रशासन समीप हो जाते हैं। राजनीतिक कार्यों में नौकरशाही के आकार की बजाय लक्ष्य प्राप्ति पर बल दिया जाता है। सामुदायिक शासन, सामुदायिक सहभागिता, परिवर्तनशील सरकार इसके केंद्र बन जाते हैं। कंप्यूटर प्रयोगों के कारण सूचना महत्वपूर्ण तत्व हो जाता है। फिर नेक्स्ट है प्रबंध सूचना व्यवस्था यानी मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम का एमआईएस का अर्थ है संगठन की संचार प्रक्रियाओं में सूचना तकनीक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का प्रयोग। इसमें सूचना को पैदा करना, प्रोसेस करना व भेजना शामिल है। यह समस्या समाधान, निर्णय निर्माण व योजना निर्माण में प्रबंधकों की मदद करता है। सरल शब्दों में एमआईएस प्रबंधकीय कार्यों को पूरा करने के लिए आंकड़ों के संग्रहण, प्रसंस्करण, भंडारण व प्रसार को प्रसार करने की नियोजित प्रणाली है। एमआईएस संचार की वह प्रणाली है जिसमें सूचनाएँ एकत्रित की जाती हैं, रखी जाती हैं तथा संगठन में नियोजन यानी प्लानिंग, संचालन व नियंत्रण से संबंधित निर्णयन के लिए पुनः उपलब्ध की जाती हैं। जेर जेरोम जेरोम कांटर जेरोम कांटर के अनुसार एमआईएस वह प्रणाली है जो प्रबंध को निर्णय लेने में, उन निर्णयों के क्रियान्वयन में तथा उनको नियंत्रित करने में सहायता करती है। तो एक प्रकार से सूचना तत्व होते हैं जो इनपुट का काम करते हैं। इनपुट मिलती है तो हम उसको एनालिसिस और प्रोसेसिंग करते हैं और एक डाटा स्टोरेज हम काम करते हैं। डाटा स्टोरेज के माध्यम से हम यहाँ पर फिर आउटपुट निकालते हैं और फिर आउटपुट जो आया उसका एक फीडबैक चैनल के थ्रू फिर से ये आंकड़े तथ्य बन जाते हैं और ये प्रोसेस बेसिकली चलती रहती है। और इस प्रोसेस को आपको अगर याद आ रहा हो तो हमने एक प्रकार से सिस्टम अप्रोच में भी इसको कुछ इसी तरह की प्रोसेस को पढ़ा था। हालाँकि ये पूर्ण तो नहीं है लेकिन ठीक है, उससे मिलता जुलता है। फिर प्रबंध सूचना व्यवस्था एमआईएस का मॉडल। तो संचार में बाधाएँ क्या हैं, भाषा की जटिलता हो सकती है। तो रुडोल्फ फ्लैश ने अपने प्रसिद्ध लेख मोर अबाउट गोबल गोबल गोबल्ड गुक नाम दिया है में इस भाषा जटिलता को गोबल्ड गुक नाम दिया है, गोबल्ड गुक नाम दिया है। इसका शाब्दिक अर्थ है सरकारी कार्यालयों में प्रयुक्त होने वाली अनावश्यक कठिन व जटिल भाषा। गोबल गुक, गोबल्ड गोबल्ड गुक। रुडोल्फ आधिकारिक संचार एक कानूनी एक कानूनवादी घेरा विकसित कर लेते हैं, जिसे मजाक में गोबल्ड गुक कहा जाता है, जिसे समझना एक आदमी के लिए असंभव हो जाता है। अति उचित, अति अमूर्त तथा अति अव्यक्त होने की चाहत में आधिकारिक भाषा काफी रूखी हो जाती। तकनीक एवं स्थानीय शब्दावली, फिर व्याख्या एवं बोध की समस्या। तो क्लर्क ने सूचना मुख्यालय भेजी, वाइफ एक्सपायर्ड सेंट सब्स्टिट्यूट, मुख्यालय से जवाब आया substitute not available arrange local. तो वाइफ एक्सपायर्ड सेंड सब्स्टिट्यूट, तो मतलब ये एक प्रकार से तो बेसिकली ये संदेश क्या था कि किसी की पत्नी खत्म हो गई है, है ना, और आपको कुछ अरेंजमेंट करना पड़ेगा ताकि इसकी जो लाश है या जो भी है मतलब उसको व्यवस्थित किया जा सके, मतलब उसको घर तक पहुंचाया जा सके। <laughs> लेकिन मुख्यालय ने कहा, क्या कहा, लिटरली उसको इंटरप्रेट कर लिया और क्या कहा, सब्स्टिट्यूट नहीं है, लोकल ही अरेंजमेंट करो। एक हाथी व सात अंधों की कहानी इसी का उदाहरण है कि आप समझ नहीं पा रहे हो कम्युनिकेशन क्या कहा जा रहा है। बेसिकली बात कुल मिलाकर ये संगठन का आकार व दूरी, और तीसरा है माध्यम का संकट। तो यहाँ से हमारा ये चैप्टर समाप्त होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो सीरीज अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को साथ सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you, thank you very much for discussion.